Hello guys, this is Raoul taking you to Microclasses new video इस वीडियो में हम B.Ed की एक फाइल देखने वाले हैं EPC6 की ये फाइल है Enhancing Professional Capacity 6 Working with Community समुदाई के साथ कार्य करना सबसे पहले इस फाइल का इंडेक्स देख लेते हैं ये कुछ इस फाइल का इंडेक्स है इस तरीके से बनना है अब इसे देख सकते हैं इस फाइल में सबसे पहले तो आपको एक गूरूप मिलता है कोलीज से आप खुद भी बना सकते हैं कोलीज वाले आपको दे देते हैं उस गूरूप के साथ आपको 4-5 काम ऐसे करने होते हैं जो समाज को जागरूख करें इस फाइल को पूरा करने के लिए जागरुकता समबंदी पांच काम लिए गए हैं साकसर भारत, हरित भारत, स्वच भारत, बेटी बचाव बेटी पढ़ाओ और जलसन्रक्षन इन सभी कारिये को लेकर समाज को जागरुक किया गया है क्योंकि सब कारिये के साथ समुदाई कारिये लिखावा है और थाथ हमने समुदाई के साथ कारिये किया है इन सभी योजनाव को लेकर यह इस फाइल का इंडेक्स है, आप इसे देख लीजिए मैं स्क्रोल डाउन कर रहा हूँ यह इंडेक्स था अब सबसे पहले बात कर लेते हैं इंट्रोडक्शन की यह फाइल क्यों बनती है, क्या होती है इस तरीके से आप इंट्रोडक्शन दे सकते हैं कि यह फाइल हमारे B8 Second Year का कोर्स का भाग है इसमें यह यह होता है जो स्टुडेंट्स हैं B8 Second Year के उनमें 10-10 सदस्टों के समू बनाए जाएंगे और उनको कुछ ऐसे काम करने होते हैं जो समाज को जागरूप करें यह आप उदारन देख सकते हैं इनमें से आप कोई भी काम ले सकते हैं यह आपका इंट्रोडक्शन था अब बात कर लेते हैं समू का परीचे है क्या आपके समू का क्या नाम है आप खुद रख सकते हैं कोई भी समू का नाम ऐसा कोई जरूरी तो नहीं है बट आप रख सकते हैं समू में कुल सदस्ट्स्य है समू के मुख्य सदस्ट्स्य का नाम और समू का कारिया छेतर अलग-अलग गुरूप डिवाइड किये जाते हैं किसी भी कलास के और उनको अलग-अलग जगह दी जाती है आप इस छेतर में जाईए और वहाँ पर अपने समुदाई कारिया को पूर्ण कीजिए तब इस समुदाई के लिए जो कारिया छेतर मिला वहरामपुर मनियारन था आप अपने अनुसार लिख सकते हैं अपने छेतर का नाम समुदाई के सभी सदस्टों के नाम लिख सकते हैं और नाम आप पूरे लिखिए कोई कोई single name ही लिखता है first name जो की गलत होते हैं आप नाम पूरे लिखिए आपके ग्रूब में कौन कोन है पूरे नाम लिखने होते हैं आपको अब समू द्वारा चुने गए कारिये समू ने कौन-कौन से कारिये चुने हैं उनके बारे में आप थोड़ा बता दीजिए कि इस समू ने इस प्रोजक्ट को पूर्ण करने के लिए पांच कारिये चुने हैं वे पांच कारिये कौन-कौन से हैं उनके उत्देशएन निमलिक्ट वरणित हैं सबसे पहला साक्सर बारत उसके क्या उत्देशए हैं चाहिए तो अप ये पांच कारिया ही लिखना चाहिए अपनी फाइल में एक दो एक्स्ट्रा लेना चाहिए ये चेंज करना चाहिए आप पर आप कर सकते है जल संदक्सन ये 5th point है आप लिख सकते हैं अब हम एक एक करके अपनी योजनाओं को पूर्ण करेंगे सबसे पहले हमारे कारिया ये योजना का नाम है साकसर बारत आप कोई भी फोटो लगा सकते हैं साकसर बारत से संबंदित जो भी आप के पास है या नैट से निकलवा लिजिये या फिर आप जब रेली वागएरा भी करते हैं समूदाई के साथ जब कारिया करते हैं आप समाज को जब आप जागरुक करते हैं उस time पर आप poster चिपकाते हैं थोटी मोटी रेली भी निकालते हैं उनके आप फोटो ले सकते हैं वैं फोटो आप लगा सकते हैं इस फाइल में साकसर बारत हमारे पहले कारिया का नाम है जो हमने लिया है उस कारिया के बारे में आप थोड़ा लिख दीजिए क्या होता है मैं यह फाइल फोरवर्ड कर रहा हूँ आप वीडियो पोज करके से सेम लिख सकते हैं जिस तरीके से बनी हुई है इसके अलावा बियर्ड की सभी फाइल से लेसन प्लैंस प्रिवेश येर पेपर्स अध्याबक डायरी एक्सन रिसर्च वगेरे मैं सब कुछ अप्लोड कर चुका हूँ इस चैनल पर प्लैलिस्ट बनी हुई है आप महा जाकर वह चेक कर सकते हैं अगर आपको किसी भी चीज की जरूत होती है आप कोई भी एक पोयम लिख सकते हैं अच्छा होता है इस फाइल में पोयम लिखना क्योंकि पोयम मोटिवेट करने के लिए अच्छे मानी जाती है यह सिक्सा के उपर एक पोयम लिखी हुई है आप इसे सेम कोपी कर सकते हैं यह पोयाम है आप देख लीजिए वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही हो आप इसे लाइक कर सकते हैं वे अपने दोस्तों को भी बेज सकते हैं समुदाइक कारिये अब इसके लिए जो हमने समुदाइक कारिये किया है उसकी बात कर लेते हैं की लिएोजना का नाम हमरी जून से टोली है समू के कुल उपस्तिन सद स्द से मुने थिए कितने थे, योजना का नाम साकस सर बारत थी। कारिय का स्थान वही रामपुर मनियारन क्योंकि हमारा कारिय छेत रामपुर मनियारन है कारिय में कौन-कौन सी किरिया हैं की गई थी रेरी निकानला नारे लगाना पोस्टर लगाना जिस भी तारिक को पूर्ण किया हो वह आप तारिक लिख सकते हैं या आप छोटा सा डिट कि आज दिनांख को हम सभी यहां पर इखटे वे और हमने इस गाउं में गुम गुम कर या इस छेतर में गुम गुम कर यह जगह खाली चुटी हुई है यहां पर आपको अपने छेतर का नाम लिखना है हमने गाउं सहर या कसबे में गुम गुम कर लोगों से संपर्क किया इस और इसके साथ ही हमने सिख्षा के मैतों को समझाने के लिए एक नाटक भी प्रस्तुत किया जिसमें हमने सिख्षा के मैतों को समझाने का परियास किया तथा हमने लोगों को समझाया की इस तरह से करके आप लिख सकते हैं यह साकसर बारत के लिए हम समुदाइक कारिय कर रहे हैं उसका कारिय विवरण आई है यह देखिए यहां पर जगह छोटी हुई है हमारे इस छोटे से परियास में सभी गाम वालो, कसबे वालो, सैर वालो जो भी जहांपर भी आप कारिये कर रहे हैं उसके अनुसारा आप यहांपर बढ़ सकते हैं नेक्स्ट हमारा जो योजना है वह है ग्रिन इंडिया हरित बारत या फिर पेड काटने से रोकने के लिए फोटो लगा सकते हैं आप कुछ जो भी फोटो है जो आपकी रेली वगरा जो आप रेली वगरा निकालते हैं उसका कोई फोटो आप लगा दीजिए या फिर आप खुद भी कोई एक दो पोस्टर प्रिंट करवा के तिवार पे चिपकाते हुए फोटो लगा सकते हैं यापर कि आपने यह कारियर रियल किया है क्योंकि यह working with community है आपको दिखाना होता है कि आपने community के साथ जाकर काम किया है हरित बारत या हमारी दूसरी योजना है उसके बारे में आप थड़ा लिख दीजिए विरक्सर ओपन क्यों आवश्चक है हरित बारत जोई योजना है इसकी क्या आवश्चकता है इस तरह से करके भी आप लिख सकते है चेक कर सकते हैं स्क्रोल डाउन कर राव वीडियो पोज करके आप यह फाइल बना लीजिए उसके बाद आप थोड़ी पोईटरी कर सकते हैं यह आप लिख दीजिए जो यहाँ पर लिखा हुआ है फोटो तो आप बीच में लगाते ही रही है इस फाइल में और इस योजना को पूंड करने के लिए हमने जो समुदाइक कारिया किया अब उसकी बात कर लेते हैं यह डिटेल्स तो सेम ही रहेंगी सब में कारिय के अंदर गताने वाले किरियाएं वगएरा डेट वगएरा डेट आप डाल दीजिए जिस तारिक को भी आप कारिया करें यह सब मैं बता चुका हूँ पहले भई यह ऐसा भाई ओप आप जानते होंगे अब दूसरा इसकी उद्देश से है योजना के उद्देश से है जो हमने इस योजना को पूर्ण किया उसके हमारे क्या क्या उद्देश चते अब बात कर लेते हैं हमारा कारिया विवरन कि आज दिना को हम यहां पर वो पहले की तरह ही हर बार आप अपने हिसाब से कर लीजिए मैं आपको फैल दिखा देता हूँ छोटे-छोटे कोटेशन्स आप इस फैल में डाल सकते हैं बीच-बीच में हेडिंग से ये स्केच डोटो जो भी आपके होती है सेव ट्री, सेव लाइफ इस तरह करके हमने वहां पर अने एक नारे भी लगाए इस तरह से आप कुछ भी लिख सकते हैं जब आप सामुदा एक कारिया करेंगे लोगों को मोटिवेट करेंगे उन्हें जागरुक करेंगे या कर्या करने के लिए उस टैम आप जो भी करेंगे यहां पर आप लिख सकते हैं सवच बारत हमारी नैक्स उजना का नाम है सवच बारत सवस्था रखनी चाहिए हमें अपने आस्पडोस जो भी आप थोड़े वोतकारिय करेंगे स्वस्ता के लिए फोटो कीच सकते हैं आप उनके और इस फाइल में लगा सकते हैं कोई रेली वगर निकालेंगे उसके भी आप फोटो लगा सकते हैं खीच के स्वस्ता क्यों जरूरत है थोड़े इंट्रोडक्शन दे दीजिए उसके बारे में कोटिशन साफ हमेशा डालते रही है इस फाइल में जहाँ पर भी आपको थोड़ी जगा है मिले नैट से उठाईए कोई भी कोटिशन डाल दीजिए और आपकी poetry हो जाती है जो कि हर रियोजना के साथ चलेगी यह poetry आप लिख सकते हैं समुदाइक कारिय है इस रियोजना को पूर्ण करने के लिए हमने क्या समुदाइक कारिय किया उसके बारे में पहले आप थोड़ी basic details देंगे यह आप जानते ही हैं और योजना के हमारे क्या उद्देश्चत है अब हमारा यह कारिय विवरण कि आज हमारा समुदाइक यहाँ पर पहुचा वहाँ जाकर हमने पूरे छेत का दोरा किया अब आप समझी गए होंगे यहाँ कैसे लिखना है आप इसे देखकर लिख सकते हैं बस अस्थान वगएरा का नाम बदल दीजिए कहीं स्कूल विद्याला का नाम आता है कुलीज का नाम आता है कुछ वहाँ बदल दीजिए आप इस तरह भी लिख सकते हैं हमारे समू में यही है इस्टुडेंट्स थे उन्होंने इन व्यक्तियों को यहाँ बताया है कुछ लड़कियों के नाम बता दीजिए उन्होंने इन महिलाओ को यहाँ बताया में लड़किया महिलाओ के घर गई महिलाओं से बाते की और उन्हें यह कारिया करने के लिए मोटिवेट किया, जागरुक किया, प्रिरित किया ऐसे भी आप लिख सकते हैं इसमें बीच में कहीं कहीं को बाद में यह लाइन लिखना अच्छा होता है लोगों ने हमारे इस छोटे से समुधा एक कारिया में सायोग किया ततत गंदगी नया करने का वादा किया नेक्स्ट हमारी परियोजना का नाम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अक्चुल में अगर आप बेड कर रहे हैं तो बेड में आपको पता होगा कि बेड में तो बेटा बचाओ बेटा पढ़ाओ की ज़्यादा जरूरत है लड़किया यहाँ आपर काफी होती है राउंड 70% होती है किसी भी क्लास में यह लोगो होता है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की आपको लगाना होता है इसके अलावा जो भी आपनी रेली बगर निकाल लिया उसका फोटो लगा दीजिए एक दो फोटो नेट से निकाल कर लगा दीजिए खुद आप अपनी कुछ किरियेटिविटी दिखा सकते है इस तरह से ख़दरना क्रियेटिविटी है यह बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ यह हमारी पर योजना है इसके बारे में आप थोड़ा लिख दीजिए क्या होती है यह बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के बारे में योजना के बारे में लिख सकते हैं कब शुरू ही थी क् भी दे सकते हैं, कोटेशन लिख सकते हैं, आप ये जो योजना थी, बेटी बचाओ, बेटी पड़ाओ, इसके क्या उद्देश्च से थे, किन उद्देश्चों को ध्यान में रखकर या योजना शुरू की गई थी, बेटी बचाओ, बेटी पड़ाओ, कोई योजना के उद्देश्च से ही चल रहे हैं, नेक्स्ट हमारी आ जाती है, एक पोएटरी, जो भी आप लिखना चाहें, लिख सकते हैं, बेटी बचाओ, बेटी पड़ाओ के बारे में, कोई भी एक पोएम लिख सकते हैं आप, नेक्स्ट आ जाता है, यह हमारा समुदाइक कारिया है, इस योजना को पूर्ण करने के लिए, हमने क्या समुदाइक कारिया किया, समुदाइक के साथ किया गया कारिया, या फिर समुदाइक कारिया, आप कुछ भी लिख सकते हैं, यह हमारी बेसिक डिटेल्स हैं, आपको पता ही है कैसे लिखने है उसके बार में हम लिख सकते हैं जो आपको दिखा रहा हूँ, आप छेक कर लीजिए वीडियो और आपको helpful लग रही हो आप इसे share कर दीजिये और चैनल को subscribe जरूर कर दीजिएगा क्योंकि बीर्ड के सबी डिटेल्स फाइल्स वगरा यहां पर आपको मिल जाएगी बड़े अराम से नेक्स्ट हमारी हो जाती है एडिंग जलस अनक्षन यह हमारी लास्ट ही हो जनाया जो अमनली थी और यह उसके लिए आप कोई भी रेली वगरा पोस्टर वगरा चापेंगे में आप फोटो कीच के लगा सकते हैं कोई अपना खुदगब बना सकते हैं से वोटर करके इस तरीके से अप लगा सकते हैं फाइल में यह हमारी योजना का नाम है जलस अनक्षन सबसे पहले जलस अ स्टेटमेंट आपके सामने कोई स्टेटमेंट आपको याद हो वह लिख दीजी या फिर जो यह लिख हुआ है वह लिख सकते हैं आप और कोटेसंस तो मेंसा लिख नहीं हैं आपको जल सन्रक्षंड के कौन-कौन से उपाये हैं किन किन उपायों को अपना कर आप जल सन्रक्षंड कर सकते हैं वैं आप लिख सकते हैं यहां से चेक कर सकते हैं आप वीडियो पोज करके यह जल सन्रक्षंड के उपाये थे ठीक इसी प्रकार आप एक पोईट्री कर दीजिए मैं जल हूँ बैता आई विरल हूँ वो समुदाइक कारिया इस योजना को पूर्ण करने के लिए हमने कुन सा समुदाइक कारिया किया उसके बारे में आप थोड़ डेटियल्स दे सकते है कब किया किसी स्थान पर किया कौन कौन से हमारे उद्देश से थे उस कारिया के वे कारिय विवरन उसका कारिय विवरन दे सकते हैं आप आज हमारा समुदाइक यहां पर गया इस गाउं में आप अपने अनुसार लिख लीजिए गाउं में सैर में जहां पर भी गया आप यह हमारा सामुदायक कारिया था उसके बाद conclusion आ जाएगा आप जो भी निसकर्स लिखना चाहें उपसंगहार या निसकर्स इस फाले को बनाने के बाद लास्ट में लिख सकते हैं और थोड़ा अपने teacher को भी जिसने आपके help की है क्योंकि सामुदायक कारिया आपके teacher भी आप कुछ भी लिख सकते हैं और लोगों के बाद में लिख सकते हैं जहां पर भी हम गए उन लोगों ने भी हमारा पूरा सा योग किया लास्ट में आ जाता है हमारा reference इस फाइल को बनाने के लिए हमने अगर data लिया है वह कहां से लिया है परियावरंडशिक्सा परियावरंडशिक्सा इंटरनेट है इस तरह करके आप लिख सकते हैं यह बीड की EPC की फाइल थी वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे शेयर कर सकते हैं बीड की डेली क्लासिज लेने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तिल दैन बाबाय टेक केर